समाज में दो समुदाओं के बीच नफरत कितनी बढ़ती जा रही है ये एक बार फिर देखने को मिला ओनलाइन फुड कंपनी वेबसाइट जमैटो पर पंडित अमिसुकला नाम के एक सक्स ने खाना ओर्डर किया और जब उन्हें मैसिज के जरिये पता चला कि मुसलिम डिलेवरी बॉय उनका खाना लेकर आ रहा है उन्होंने सावन का हवाला देते हुए जमैटो से डिलेवरी बॉय बदलने को कहा जमैटो ने इससे इंकार कर दिया तो अमिसुकला ने ओर्डर कैंसल कर दिया और जमैटो से रिफंट देने की मांग की जमैटो कंपनी ने रिफंट देने से भी इंकार कर दिया और अमिसुकला को करारा जबाब भी दिया लोगों ने भी अमिसुकला को इसके लिए सोसल मीडिया पर खूब खरी-खोटी सुनाई इस पर जमैटो ने भी अमिसुकला को करारा जवाब देते हुए सोसल मीडिया यानि की ट्वीटर पर लिखा की खाने का कोई धर्म नहीं होता और यह एक धर्म है अमिसुकला को अपने इस फैसले के लिए सोसल मीडिया पर कड़ी अलोचना जिलनी पड़ रही है और लोग जमैटो के फैसले का स्वागत कर रही है अमिसुकला ने इस वाक्य को ट्वीटर पर सेर करते हुए लिखा की मैंने अभी तुरंट जमैटो पर दिया अपना ओर्डर कैंसल कर दिया क्योंकि वो एक गैर हिंदू को मेरा खाना लेकर भेज रहे थे और ड्लेवरी बॉय को भी बदलने से इंकार कर दिया मैंने उनसे कहा कि वो मुझे पर इस तरह खाना लेने का दवाब नहीं बना सकते और मुझे रिफंट की कोई जरूरत नहीं है अमिसुकला ने जमैटो पर मुसलिम डिलेवरी बॉय से जबरजस्ती खाना लेने के लिए दवाब डालने का आरूप लगाते हुए वर्टसब चैट का इसकिन सौट भी ट्वीटर पर सीर किया इस चैट में दिख रहा है कि अमिस जमैटो कंपनी से कह रही है अभी हमारे लिए सावन चल रहा है और इसलिए हमें किसी मुसलिम सक्से डिलेवरी की कोई जुरत नहीं है इसके नीचे की चैट में जमैटो कंपनी की तरफ से जो जवाब आया उसमें कंपनी कह रही कि अगर वो ओर्डर कैंसल करते हैं तो उन्हें कैंसलेशन चार्ज के तौर पर 237 रुपे देने होंगे पंडित अमित सुकला ने एक और स्किन्सोट सेर करते हुई लिखा कि मैंने आपत्ती दर्ज कराई तो जमैटो ने उन्हें ब्लॉक कर दिया और हिस्ट्री भी दिखाई नहीं दे रही है अमित सुकला ने कहा कि अब वो इस मामले को लेकर अपने वकील से सलह लेंगे